तो एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात करें इंजीनियरिंग की और फिर से एक कमेंट और उस कमेंट के जवाब के साथ हाजिर हूं एक बार फिर से। एस एस डिग्निटी, अरे भैया इनकी डिग्निटी है पच्चीस अट्ठाईस, जो भी इन महोदय ने कमेंट किया है कि सर तिरसठ हजार की रैंक है, जनरल कैटेगरी में ईडब्ल्यूएस से नहीं आते हैं, है ना, जनरल ही है, डोमिसाइल एमपी का है इनका, इनको अच्छे अच्छे कॉलेजेस या फिर कोई भी कॉलेजेस, अच्छे तो लिखा नहीं है इनने कहा कोई कॉलेज सजेस्ट कर दो, तो कॉलेज तो बहुत सारे मैं सजेस्ट कर सकता हूँ इस रैंक पे <laughs> लेकिन अच्छे पे हम डिस्कस करेंगे और आप भी चेक कर सकते हैं प्रिडिक्टर के माध्यम से। किसके माध्यम से? प्रिडिक्टर। ये प्रिडिक्टर टूल है जो आपको क्या करेगा, आपकी रैंक पे ऑप्शंस प्रोवाइड कर देगा कि क्या-क्या ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है, कैसे करना है सो वो मैं अभी करके भी दिखा दूंगा। बहुत सिंपल सा प्रोसीजर है, मतलब दसवीं क्लास का बच्चा भी कर सकता है, तो आप तो कर ही लोगे, ट्वेल्थ पास कर लेना आपने। प्रिडिक्टर में आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। इसके बाद का दूसरा स्टेप है आपका Choice Filling. देखो यार, आप कहोगे कि यार सर क्या कर रहे हो आप, तो ये जानकारी देते रहते हो, प्रमोशन कर रहे हो सारी चीजों का, लेकिन आप जो ये कमेंट कर रहे हैं उन्हें वो जानकारी है, सच्चाई यही है, इसलिए उन्हें लगता है कि क्या कर रहा हूं। लेकिन बहुत सारे सच में ऐसे बच्चे हैं जिनकी कमेंट्स और कॉल्स और ऐसे आते हैं मैसेजेस, हम लोग जानते हैं वो चीज और इसीलिए हम फोकस कर रहे हैं। वो सारे बच्चे जिनके गार्जियंस पेरेंट्स को आइडिया नहीं है कि कैसे काउंसलिंग होती है, कौन सा इंस्टीट्यूशन अच्छा है, कहाँ जाना चाहिए कहाँ नहीं जाना चाहिए, उन सभी के लिए ये सारी चीजें मैं बता रहा हूं ताकि वो समस्या उनका निराकरण हो जाए और भाई जो हमें देख रहे हैं उन बच्चों का भला हो जाए। सो क्या कर सकते हैं, Choice Filling, क्योंकि अगला ऑप्शन Choice Filling ही होगा। जैसे रजिस्ट्रेशन आपने किया है, डॉक्यूमेंटेशन किया है, अब Choice Filling करनी है और उसी Choice Filling के बेसिस पे हमें एक इंस्टीट्यूशन मिलेगा। आप कितना ही अच्छी रैंकिंग हो, कुछ हो, अगर गलत कर दी ना Choice Filling आपने तो कुछ नहीं मिलेगा, गारंटी है। कुछ नहीं का मतलब सड़ा इंस्टीट्यूशन मिल जाएगा। जैसे ये तिरसठ हजार की रैंक है, अभी इस पे ही अगर आपने गलत कर दी ना, जबकि इसमें बहुत अच्छे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है, सच्चाई है ये, अच्छे से अच्छा ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, एमपी में टॉप इंजीनियरिंग गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन मिलेगा, इधर उस इंस्टीट्यूशन में चले जाओगे, लेकिन गड़बड़ कर दी अगर आपने Choice Filling तो वो भी नहीं मिलेगा। हाँ, और सच्चाई है। सो Choice Filling एक बहुत मेजर फैक्टर है यहाँ पे एमपीडीटी की काउंसलिंग या किसी भी काउंसलिंग की बात कर लो उसमें, क्योंकि हमारी चॉइसेस के बेसिस पे ही तो हमें इंस्टीट्यूशन देगा ना सामने वाला। तो Choice Filling गड़बड़ हो गई तो दिक्कत है, तो इस गड़बड़ को कैसे सही किया जाए, क्या किया जाए कि भैया गड़बड़ ना हो। सो उस समस्या के समाधान के साथ नीचे आपको लिंक है टूल की, जिसका नाम है Choice Filling टूल। बिल्कुल, ये टूल क्या करेगा, ये टूल आपकी सहायता करेगा, टूल होते ही सहायता करने के लिए है ना। तो क्या होगा, वही सारे क्रेडेंशियल्स फिल करने हैं, आपकी रैंक भर दो, आपकी कैटेगरी भर दो, है ना, और जो भी पूछेगा वो भर दो, उसमें दसवीं का बच्चा भर देगा, बिल्कुल कोई बड़ी बात नहीं है, है ना, आप तो भर ही सकते हो। ऑप्शन जब आपको मिलेंगे तो तीन कलर में मिलेंगे। कौन से? तीन कलर में। एक कलर होगा लाल कलर, लाल कलर खतरे की घंटी, ये जो कॉलेजेस लाल कलर में आ रहे होंगे ना, वो आपकी रैंक पे आपको नहीं मिलने वाले। हाँ, क्योंकि रैंक आपकी उससे गड़बड़ हो सकती है, उन इंस्टीट्यूशन के लिए अच्छी रैंक चाहिए होगी, है ना। इसके लिए मैं बात नहीं कर रहा हूं, इसमें मिल जाएगी, ऑब्वियसली बात है, लेकिन हाँ पर्टिकुलर सीएस की बात करें तो बड़ी समस्या हो जाएगी सारी चीजें, ठीक है। तो लाल कलर मतलब वो ऑप्शंस आपको नहीं मिल रहे, लेकिन आप चाहो तो फिल कर सकते हो Choice Filling में, क्योंकि मैक्सिमम कोई क्राइटेरिया नहीं है कि कितने कर सकते हो कितने नहीं कर सकते हो, है ना। आप चाहो देखना चाहो, आप सोचो कि यार नहीं इनका गलत हो सकता है, ऐसा प्रेडिक्शन फैलाना दिमाग का, तो कर दो, कोई दिक्कत नहीं, नहीं मिलेगा मतलब नहीं मिलेगा। चमत्कार की बात अलग है कि हो जाए तो एक आध मिल गए तो दो की बात है, क्योंकि कोटा सब कोटा और बहुत सारी चीजें लग जाती है। येलो दूसरा ऑप्शन है, येलो कलर में मिलेंगे बहुत सारे कॉलेजेस आपको। येलो कलर 50-50 चांस, हाँ वो भी आपकी रैंक से ऊपर के ही कॉलेजेस हैं, लेकिन अगर थोड़ी बहुत सही रही प्रक्रिया Choice Filling के अलावा कुछ कोटा सब कोटा और लक का चांस लग गया तो आपको मिल जाएंगे, अदरवाइज वो भी ऑप्शंस आपके अवेलेबल ना के बराबर है, लेकिन आप उन्हें भी भर सकते हो। जो मिल रहे हैं वो है आपके ग्रीन कलर वाले ऑप्शन। जो ग्रीन कलर में कॉलेजेस मिलेंगे ना, वो सारे ऑप्शंस आपको आपकी रैंक पे मिल रहे हैं। अब फिर आगे काम आपका हो जाता है, परिवार वालों से डिस्कस करो क्या करना है, कि कॉलेज कौन सा ले। बच्चे कुछ ऐसे होते हैं कि दूर दराज के इलाकों से आते हैं, हाँ हो सकता है गांव से आप बिलोंग करते हो और आपको इंस्टीट्यूशन मिल रहा हो शहर में, और वो हो सकता है 400 किलोमीटर दूर हो, 500 किलोमीटर दूर हो, तो घर वालों से पूछना पड़ेगा ना जाएं कि नहीं जाएं। इसके अलावा कॉलेज आप कैसा चाह रहे हैं, अच्छा कॉलेज चाह रहे हैं, कॉलेज पे फोकस करना चाह रहे हैं कि ब्रांच पे फोकस करना चाह रहे हैं, ब्रांच या स्पेशलाइजेशन इसको बोलते हैं, उस पे फोकस करना चाह रहे हो, दूरी उरी खर्चा पानी ये सब देखना पड़ता है भैया। आप देखो ना देखो, परिवार वालों को देखना पड़ेगा। सो उनसे डिस्कस करने के बाद प्रायोरिटी आपकी सिलेक्ट आप ऐसे करोगे Choice Filling टूल में। यहाँ पे ऑप्शंस आपको दिए हैं अप डाउन करने के, स्क्रोल करने के एरो दिए हैं, स्क्रोल अप स्क्रोल डाउन, ऊपर नीचे करके आपकी प्रायोरिटी आप सिलेक्ट कर लो और सेव कर लो। सेव कर लोगे तो ये रेफरेंस हो गया आपके लिए। जब आप Choice Filling करोगे ऑफिशियली एमपीडीटी की वेबसाइट पे जाके, तो उसको देख के कर लेना भैया, ताकि गलतियां होने के चांस ना के बराबर हो और एक अच्छा इंस्टीट्यूशन मिल जाए। तो इसका भी नॉमिनल से चार्ज है, नीचे लिंक है, देख लो अगर जिनको लग रहा है तो। और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्हें लग ही नहीं रहा है कि बोले यार सर मेरे को ना घर वालों को जानकारी है और ना मैं ज्यादा समझदार व्यक्ति हूं, मेरे को चाहिए तो सलाह एक्सपर्ट्स की। अब एक्सपर्ट्स की सलाह चाहिए तो भैया उसके लिए क्या है कि वो अलग प्रोग्राम है, वो भी अवेलेबिलिटी है। मेंटोरशिप उसको कह रहे हैं हम, क्या कह रहे हैं मेंटोरशिप, क्योंकि भैया बिल्कुल मेंटर ही लगने वाला है और मेंटर मतलब एक्सपर्ट। वो एक्सपर्ट होंगे जो आपको क्या करेंगे, यहाँ पे सपोर्ट करने वाले। क्या करने वाले, सपोर्ट करने वाले। कैसे सपोर्ट करेंगे, call, video call, phone call, message के जरिए जो भी अपडेशन है, नोटिफिकेशन है वो प्रोवाइड कराए जाएंगे। साथ ही साथ आपकी पूरी पर्सनलाइज प्रोफाइल बनेगी कि भैया फला फला नाम है, पापा जी का जे नाम है, पापा जी जे करते हैं, जहां से हो, ये तो बेसिक जानकारी है। डॉक्यूमेंटेशन हम नहीं लेंगे, ऐसा नहीं, आपसे पूछ लेंगे कि इतनी रैंक है, ये है, इतने बारहवीं में परसेंट बने, क्या कैसा स्कोर रहा। उसके बाद आपकी क्या जरूरतें हैं। जरूरतें मतलब आप कौन कौन से इंस्टीट्यूशन को चाहते हो कि ये मिल जाए तो हम ले लेंगे, ये मिल जाए तो ले लेंगे, ये आपकी प्रेफरेंस। फिर रही आपकी रैंक पे क्या ऑप्शंस आपके पास है और उन ऑप्शंस में सबसे बेहतर क्या हो सकता है आपके लिए, अलग-अलग पैरामीटर को देख के। अलग पैरामीटर क्या कि प्लेसमेंट होगा कि नहीं होगा, वहां पे दूर तो नहीं पड़ेगा, खर्चा तो नहीं ज्यादा लगेगा, फीस कैसी है, उन सारी चीजों को देखते हुए आपके लिए एक बहुत अच्छे ऑप्शंस के साथ आपको यहाँ पे गाइड किया जाएगा और आखिर तक सपोर्ट किया जाएगा जब तक एक अच्छा इंस्टीट्यूशन ना मिल जाए। सो भैया टाइम लगेगा और कम बच्चों का ही हम यहाँ पे मेंटोरशिप केटर कर पाएंगे, उन बच्चों को ले पाएंगे। पहले आइए पहले पाए, ठीक है। तीसरा ऑप्शन के बाद एक ऑप्शन और है, जैसे बहुत सारे बच्चे केवल जाना ही चाहते प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में, जाना चाहते नहीं है, सच्चाई यही है। वो तो रैंक इतनी है कि ऑप्शन भी नहीं है उनके पास, अब वो देख रहे हैं कि चलो यार प्राइवेट मिल जाए तो अब क्या ही है, देख लेंगे, और प्राइवेट के चक्कर में गलत जगह फंस जाते हैं। हाँ, बहुत सारे चले जाते हैं, डायरेक्ट कॉलेज चले जाएंगे, टीचर से बात कर लेंगे, भैया भैया से बात कर लेंगे, जो बड़े भाई साहब लोग हैं जिन्होंने इंजीनियरिंग करी है वो कहेंगे हाँ करवा देते हैं, चलो सो ले जाएंगे आपको और बढ़िया उतार देंगे बिल्कुल कुएं में। उतार देंगे कुएं में मतलब क्या कि हाँ भैया उन्हें फायदा होगा, सच्चाई है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको या तो टीचर्स हैं तो उनको कुछ टारगेट मिल जाते हैं आजकल प्राइवेट इंस्टीट्यूशन के साथ, यही है क्योंकि सीटें नहीं भरती उनके। दूसरे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको हम बोल देते हैं ना मीडियोकर, हाँ वो बीच बिचौले वाले लोग जिनको कुछ फायदा हो जाएगा, आपको ले जाके दस बीस पचास हजार रुपए उन्हें मिल जाएंगे आपके एडमिशन कराने से, क्योंकि आपसे अच्छी खासी भरी भरी रकम ली जाएगी एडमिशन, और चार साल तक देते रहोगे तो वो एक समस्या है। हाँ, फिर आगे चल के पता चला प्लेसमेंट भी नहीं है और फलाना दिमाग का चार साल बर्बाद हो गया, और फिर तुम क्या करोगे, फ्यूचर भी बर्बाद। सो, इसके लिए प्राइवेट इंस्टीट्यूशन अगर चाह रहे हो तो आपसे एक नॉमिनल चार्ज दो तीन हजार रुपए का लिया जाएगा और उसमें कम से कम दस बीस पचास गुने का फायदा आपका कराया जाएगा। कैसे कराया जाएगा फायदा? क्योंकि फीस कम से कम, हाँ ऑब्वियसली बात है, कंपेयर कर लेना बाकी लोगों से। साथ ही साथ आरओआई, रिटर्न और इन्वेस्टमेंट क्या मिल रहा है आपकी रैंक के लिए, क्या बेस्ट हो सकता है, कैसे प्लेसमेंट की रिकॉर्ड है, उसकी रैंकिंग क्या है, इन सारी चीजों को तवज्जो देते हुए पैरामीटर्स पर ध्यान रखते हुए आपको एक अच्छा इंस्टीट्यूशन प्राइवेट भी दिलाया जा सकता है, ठीक है। सो वो भी अवेल कर सकते हो अगर ऐसा लग ही रहा है तो, अदरवाइज कोई दिक्कत है ही नहीं। तो ये सारे ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए हैं जो उन बच्चों के लिए है जिन्हें कोई सपोर्ट करने वाला नहीं है। आप लोगों के लिए भी हो सकते हैं, अगर आपको लगता है कि जरूरत है हमें तो आप बिल्कुल अवेल करिए, अदरवाइज मैं जानकारी तो दे ही रहा हूं, कमेंट्स में आपके रिप्लाई के साथ साथ आपके लिए एक ऑप्शंस प्रोवाइड करा रहा हूं, ठीक है। अभी फिलहाल हम भैया इन डिग्निटी साहब की देख ले, तिरसठ हजार की रैंक और भैया जनरल कैटेगरी इनके ऑप्शंस गूगल पे जाएंगे अपन और जाके Studentkhabri डॉट कॉम वही आपको लिखना है, बोलना है जो आपको लगे। पहली जो साइट मिल जाएगी वो वेबसाइट है हमारी, और इसको स्क्रॉल करते हुए एक सेक्शन मिलेगा मेंटोरशिप और गाइडेंस वाला। जैसे स्क्रॉल करेंगे तो नीचे ऑप्शन आपके पास क्या है, वही है ऑल प्रेडिक्टर और कोर्स वाले, यानी अलग अलग स्टेट के लिए भी प्रेडिक्टर्स हैं। यहाँ पे आपकी रैंक पे क्या ऑप्शंस आपको उस स्टेट में कॉलेजेस के मिल सकते हैं, अगर वो आपको लगता है कि अच्छे हो सकते हैं आपके लिए और आप अवेल करना चाहें तो उसके लिए भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा उस पर्टिकुलर स्टेट की, तो गलतियां ना हो इसके लिए वीडियोस के माध्यम से हमने कोर्सेज बनाए हुए हैं जिनको आप चेक करके क्या कर सकते हैं, बिना गलती के अच्छा इंस्टीट्यूशन ले सकते हैं, ठीक है।
उसके लिए लिंक दे दी है। मेंटोरशिप मैंने बता ही दिया है। और ये एमपीडीटी Jossa, Jossa का रिजल्ट आने ही वाला है, एमपीडीटी की हम बात कर लें। सो भैया एमपीडीटी में क्लिक करना है और ये प्रेडिक्टर आपका ओपन, और ये बहुत सिंपल सा प्रोडक्टर है आपका ड्रीम कॉलेज फाइंड करने के लिए, कोई भी इसको कर सकता है अवेल। कैसे कर सकता है भैया, बिल्कुल सिंपल सा है ऑप्शन, मैंने बता ही दिया है लिंक के माध्यम से। और कैसे प्रेडिक्ट करना है, सो रैंक डाल देनी है, जो भी रैंक है वो डाल दो भैया। इनकी तिरसठ हजार की रैंक है, तिरसठ हजार, ठीक है, हाँ भाई तिरसठ हजार की रैंक है। और ये जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, ओबीएस, ईडब्ल्यूएस नहीं है, ये इकोनॉमिक वीकर सेक्शन होते तो अपन ये क्लिक कर देते, लेकिन ये नहीं है, ये जनरल है। तो जनरल के लिए अनरिजर्व अपन को सिलेक्ट करना है, ठीक है। आपकी जो कैटेगरी है, ओबीसी है तो ओबीसी, एससी है तो एससी, एसटी है तो एसटी, पीडब्ल्यूडी है तो पीडब्ल्यूडी, जो आपको लगे वैसा आप सिलेक्ट कर सकते हो। अनरिजर्व हमें सिलेक्ट करना है एक्सओपी, ये लास्ट में दिख रहा है अनरिजर्व एक्सओपी। राउंड वाइज आप चेक कर लो, फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी आप चाहते हो वैसा कर लो, है ना। ऑल भी सिलेक्ट कर सकते हो ताकि आपको सारे ऑप्शन मिल जाए। ऐसे ही ब्रांचेस के लिए भी पर्टिकुलर ब्रांचेस वाइज भी आप चेक कर सकते हो, लेकिन हम क्या करते हैं, पहले तो सारे ऑप्शन चेक कर लो, फिर आप बाइफरकेट करके चेक कर सकते हो बार बार। जैसे ही प्रेडिक्ट किया तिरसठ हजार पे आपके पास बहुत सारे अच्छे अच्छे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे भैया, बधाई हो। देखो यार, पहले round upgrade round, second round, ये राउंड्स बताए हुए हैं क्योंकि हमने सारे सिलेक्ट कर लिए थे। ये ऑप्शंस आपको मिल सकते हैं, जैसे I T D में ई आई मिल जाएगी, है ना। अब चाह रहा हो अगर जबलपुर जाना तो जेईसी जबलपुर में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मिल जाएगी, यूआईटी आरजीबी कंप्यूटर साइंस, ऐसे ऑप्शंस बहुत सारे आपको मिल जाएंगे क्योंकि रैंक आपकी अच्छी तो 1200 से ज्यादा एंट्रीज हैं, यानी 1200 ज्यादा ऑप्शन है आपके पास। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है किस शहर में आपको जाना है। हाँ सच्चाई है, कौन से इंस्टीट्यूशन को प्रेफर करना चाहते हैं, गवर्नमेंट प्राइवेट इंस्टीट्यूशन के अलावा स्पेशलाइजेशन क्या लेना चाहते हैं, तो इसके हिसाब से Choice Filling आपको करनी होगी। बाकी अच्छी रैंक है और अच्छा ऑप्शन है आपके पास। सो भैया ये थी पूरी जानकारी इस पर्टिकुलर कमेंट की। बाकी वो सारे बच्चे जो देख रहे हैं जिन्हें जरूरतें हैं अलग-अलग चीजों की, प्रेडिक्टर की है तो वो अवेलेबल कर सकते हैं, Choice Filling टूल के लिए तो वो देख लो, मेंटोरशिप के लिए वो है ऑप्शन, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन, सारे ऑप्शंस आपको प्रोवाइड करा दिए हैं। और नहीं तो केवल जानकारी चाहिए तो वीडियो तो देख ही रहे हो भैया, और बाकी अगले वीडियो में हम अगली जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.